नमस्कार, Capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। केरल के एर्नाकुलम में ईसाई सम्मेलन के दौरान धार्मिक सभा में जबरदस्त बम धमाका हुआ। इस धमाके को लेकर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। सवाल सबसे बड़ा और अहम यही है कि आखिर ये कौन लोग हैं जो बाहर से आकर अराजकता फैलाना चाहते हैं और इसका समर्थन कौन कर रहा है। Rahul Gandhi जो सांसद केरल के वायनाड से ही हैं, पहले तो वो चुप रहे, जब उनकी चुप्पी पर सवाल खड़े होने लगे तो उनका एक ट्वीट सामने आया जिसमें उन्होंने लिखा कि सभ्य समाज में नफरत और हिंसा के लिए कोई जगह नहीं है, सरकार को पूरी जांच करनी चाहिए और दोषियों को न्याय के कटघरे में खड़ा करना चाहिए। तो वहीं इजराइल हमास जंग के बीच सोनिया गांधी ने अंग्रेजी अखबार द हिंदू के लिए एक लेख लिखा। इसमें उन्होंने कुछ ऐसा ही कहा कि कांग्रेस का विश्वास है कि सभ्य दुनिया में हिंसा की कोई जगह नहीं है। प्रियंका गांधी भी इसी तरह के शब्दों का इस्तेमाल इन दिनों कर रही है। तो आखिर ये कांग्रेस पार्टी किस सभ्य समाज की बात कर रही है जिन पर खुद कई आरोप लग चुके हैं, इसी पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
आजकल जिस तरह से Rahul Gandhi, प्रियंका गांधी, सोनिया गांधी बात कर रहे हैं, सभ्य समाज की बात कर रहे हैं, ये किस सभ्य समाज की बात कर रहे हैं जिन पे खुद इतने आरोप लग चुके हैं?
देखिए, ये सभ्य समाज की बात जो Rahul Gandhi किए या फिर सोनिया गांधी कर रही है या प्रियंका गांधी ने किया, ये इनके लिए एक सभ्य समाज होता है शांति दूतों का समाज, जो तथाकथित शांति दूत बताए जा रहे हैं इस दुनिया के। हर जगह उनकी उपस्थिति शांति का प्रतीक होता है, चाहे इजराइल हो, अफगानिस्तान हो, सीरिया हो, गजा हो या सऊदी अरब हो या फिर ईरान हो या फिर दुनिया के अलग-अलग देशों में जहां इनकी उपस्थिति है। फ्रांस में शांतिपूर्ण तरीके से धमाके होते हैं और अमेरिका में भी इसी तरीके के शांतिपूर्ण ब्लास्ट होता है।
जी।
हिंदुस्तान के अंदर भी जब इस सभ्य समाज के लोगों के प्रतिनिधित्व करने वाली पार्टी की सरकार थी, कांग्रेस की सरकार रही, यूपीए वन, यूपीए टू की सरकार रही, मोदी के आने से 10 साल पहले तक, उसके पहले भी कांग्रेस की सरकार रही, तो इन सभ्य समाज वालों ने ही ठेका उठाया शांति का। और वो शांति कहां दिखी? अक्षरधाम में दिखी, गुजरात में, जहां पर एक बड़ा विस्फोट हुआ शांतिपूर्ण तरीके से।
जी।
मुंबई में दिखी जब लोकल ट्रेन में इन शांति दूतों ने शांति का प्रदर्शन करते हुए विस्फोट किया। मुंबई में धमाका हुआ।
जो इतना बड़ा धमाका हुआ, पूरा देश हिल गया, उसके अलग दिल्ली जैसे जगह पर पार्लियामेंट में शांतिपूर्ण एक्शन होता है। ये शांतिपूर्ण प्रदर्शन थे, बंदूक से गोलियां चला के ये शांति का वातावरण बनाने की कोशिश करते हैं। करोल बाग में शांतिपूर्ण तरीके से एक बाइक में रखे हुए बम विस्फोट होता है। ये अलग-अलग इलाकों की खबरें हैं जो इस शांतिपूर्ण शांति दूतों वाले सभ्य समाज की बात आज सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी कर रही हैं।
जी।
क्योंकि अभी मामला क्या है, गजा के खिलाफ यानी कि हमास के खिलाफ इजराइल का एक्शन, इजराइल जो कार्रवाई कर रहा है उन शांतिपूर्ण तरीके से रहने वाले सभ्य समाज के लोगों के खिलाफ।
जी जी जी
ये सभ्य समाज के लोग हैं जो मिसाइल दागते हैं, विस्फोट करते हैं, ये जो जिहाद पैदा करते हैं, जिहादी पैदा करते हैं, ये सब समाज के लोग हैं। और चर्चा इसी बात की हो रही थी कि भाई इजराइल और फिलिस्तीन के बीच विवाद चला हमास को लेकर, और हमास के खिलाफ इजराइल ने कार्रवाई की है या कर रही है। इजराइल की सेना अब गजा में घुस चुकी है, इन लोगों को सबक सिखा रही है। और यहां पर परेशानी किसे हो रही है? सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी, राहुल गांधी को। भारत सरकार ने कहा कि आतंकवाद के किसी भी स्वरूप को हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, स्वीकार नहीं कर सकते। इसलिए यूएन में भारत ने क्या किया, जब इस पूरे सभ्य समाज को बचाने के लिए, यानी हमास जैसे सभ्य संगठन दुनिया में और कौन से है जो कि पॉलिटिकली भी मजबूत है गजा के क्षेत्रों में और हथियारों से भी मजबूत है, जिसको करोड़ों करोड़ अरबों का हथियार मिलता है, ये अपने आप तो वहां के रेवेन्यू से हथियार नहीं ला सकते। ये आसपास के उसी सभ्य समाज के लोग जो हैं, सऊदी अरब से फंड मिला, ईरान से फंड मिला, यूएई से फंड मिला, कतर से फंड मिला, ये पैसों का इस्तेमाल ये सब समाज के लोग इजराइल में यहूदियों के खिलाफ कर रहे हैं, क्योंकि इनको लगता है कि हमारे अरब बस्ती में ये यहूदी आके शांति को भंग कर रहा है। तो इसलिए वहां पर जब पीएम मोदी ने कहा हम किसी तरीके से आतंकी संगठन का समर्थन नहीं कर सकते, उसे बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो यूएन में हमारा स्टैंड बदला।
बिल्कुल बिल्कुल जी।
तो हमने कहा कि यह नहीं हो सकता कि जब खिलाफ में आतंकवादी संगठन की कार्रवाई हो रही है तो आप मानवाधिकार की बात करके उस पे सीज फायर करने की मांग करो, जो सोनिया गांधी आज बोल रही है। उन्होंने जिस तरीके का स्टैंड लिया उस पर अभी भी कायम है, लेकिन परेशानी किसे होने लगी? प्रियंका गांधी को, सोनिया गांधी को, राहुल गांधी को।
क्यों इनको परेशानी क्यों हो रही है?
इसलिए परेशानी हो रही है कि हिंदुस्तान के अंदर अभी मोदी सरकार या फिर भारत के उस स्टैंड का विरोध कौन कर रहा है? हर जगह पर मुस्लिम संगठन सड़कों पर उतरे हुए हैं, लेकिन समस्या यह है कि केंद्र सरकार पूरी तरीके से हमास के खिलाफ है, फिलिस्तीन के उसके समर्थन के खिलाफ है। मानवाधिकार की बात ना करें, क्योंकि मानवीय मूल्यों को बचाने के लिए ही भारत सरकार ने सहयोग दिया। फिलिस्तीन में यहां से सामग्री गई है, भेजी गई है, सहायता सामग्री वहां पहुंची है, वो उन लोगों के लिए है जो कि परेशान हैं। लेकिन जो आतंकी संगठन है उसके खिलाफ कार्रवाई बीच में कैसे रोकी जा सकती है, इसके लिए सीज फायर नहीं होगा। तो यहां पर प्रदर्शन करने वाले जो हैं वो देख रहे हैं सॉफ्ट टारगेट, क्योंकि अभी केंद्र में सरकार भारतीय जनता पार्टी की, दूसरी जगह कई राज्यों में सरकार भारतीय जनता पार्टी की, तो ये लोग सॉफ्ट टारगेट देखते हैं जहां पर आईएनडीआईए की सरकारें हैं, विपक्षी पार्टी के गठबंधन की सरकारें हैं। केरल में देखिए, केरल में भी वामपंथी पार्टी के साथ इनडायरेक्टली जुड़ी हुई है कांग्रेस, क्योंकि वहां पर हल्के फुल्के विरोध तो करती है, लेकिन कहीं ना कहीं वामपंथी पार्टी जितने भी सीपीआई, सीपीएम, सीपीआईएमएल सब तो इस इंडी अलायंस में शामिल है।
कांग्रेस पार्टी जी।
तो इसलिए वहां पर सॉफ्ट टारगेट मिलता है, वहां पर विस्फोट किए जाते हैं, प्रदर्शन किए जाते हैं। दूसरी जगह पर ये पंजाब में लुधियाना में पिछले दिनों एक बहुत बड़ी रैली हुई, मीडिया में खबर तक नहीं है इसकी, वहां के लोकल अखबारों ने कवर किया और बताया कि एक लाख के करीब मुस्लिम लुधियाना के सड़कों पर आए फिलिस्तीन के समर्थन में। हैदराबाद में समर्थन जुटाए जा रहे हैं और जो फिलिस्तीन के समर्थन में ओवैसी जैसे लोग खड़े हैं, क्या कांग्रेस ने उसकी बुराई की? ये सॉफ्ट टारगेट ढूंढे हुए तो अब इन लोगों को लगा कि अब हिंदुस्तान के मुसलमान जब इतने उग्र हो रहे हैं, इस मामले में अगर हम उनका साथ नहीं देंगे तो आगे के चुनावों में ये हमारा साथ नहीं देंगे। इसलिए पहले rahul gandhi आए, फिर प्रियंका गांधी मैदान में उतरी, अब सोनिया गांधी उतरी है मैदान में। ये लोग कह क्या रहे हैं? सोनिया गांधी ने आज क्या कहा कि सभ्य समाज में हिंसा के लिए जगह नहीं होनी चाहिए, यूएन के रेजोल्यूशन का भारत समर्थन करता। कुछ शातिर टाइप के लोग हैं जो पीएम मोदी को सलाह दे दिए और शातिर एडवाइस के कारण मोदी ने गलत कदम उठाया है। हम जो हमारी सरकार बनेगी या पहले भी थी, हम फिलिस्तीन को स्वयं प्रभु राष्ट्र मानते हैं, सोवरेन स्टेट है वो। ये कौन सा जो तरीका है कि मोदी उसे नहीं मानते सोवरेन स्टेट? भारत अभी भी फिलिस्तीन को सोवरेन स्टेट ही मानता है, लेकिन इनकी क्या मांग है कि अब इजराइल की कार्रवाई रुक जानी चाहिए, सीज फायर होना चाहिए और उसके बाद फिलिस्तीन से बातचीत होनी चाहिए। ये किस फिलिस्तीन से बातचीत करे? फिलिस्तीन तो हाथ खड़ा कर देता है कि हमारा तो अधिकार ही नहीं है गजा में। गजा में पूरी तरीके से कब्जा जो है वो हमास का है। तो हमास के कब्जे वाले क्षेत्र में फिलिस्तीन से क्या बातचीत की जाएगी जब उसके टेरिटरी से इतनी मिसाइलें, पाँच हजार मिसाइलें अगर दागी जाती है तो फिलिस्तीन की सेना उस समय क्या कर रही थी? तो इसकी सजा तो भुगतनी पड़ेगी, लेकिन इनको बचाना किसे है? हमास को बचाना है। इसीलिए हिलेरी क्लिंटन ने कहा कि जिन लोगों ने हमास के साथ सीज फायर करने की मांग की है वो क्या है? वो जानते नहीं है कि हमास है क्या। जब भारत के जितने भी भारत में आतंकी संगठन का जो नेटवर्क है उसमें कौन कह सकता है कि हमास का उससे संपर्क नहीं है? जब केरल में एक रैली की गई जमात इस्लामी के यूथ विंग के द्वारा और उसमें हमास का नेता आतंकी जुड़ता है वर्चुअली, तो सोनिया गांधी राहुल गांधी चुप्पी क्यों साधे रहते हैं?
जी जी बिल्कुल।
बोलना चाहिए, pinarayivijayan को भी बोलना चाहिए और ये बताना चाहिए कि केरल में वामपंथी पार्टी की सरकार है, उन लोगों के खिलाफ एक्शन नहीं लिया जा रहा है तो केरल पर एक्शन होना चाहिए। मुख्यमंत्री को जवाब देना चाहिए कि एक आतंकी संगठन का नेता कैसे जुड़ गया उस रैली में जो फिलिस्तीन और हमास के समर्थन में है। तो ये लोग जो बार-बार कोशिश कर रहे हैं उसे सुरक्षित रखने की कोशिश कर रहे हैं कि हमास गया तो फिर इनका एजेंडा खत्म।
लेकिन सुरक्षित रहने की कोशिश कर रहे हैं, पर जिस तरह के स्टेटमेंट आ रहे हैं, बयान दे रहे हैं, जो कांग्रेस पार्टी का स्टैंड है वो तो बार-बार यही साबित कर रहा है कि कांग्रेस पार्टी आतंकवाद का समर्थन कर रही है।
ये आतंकवाद का तो समर्थन करती ही रही है। अगर कांग्रेस आतंकवाद का समर्थन नहीं करती रहती तो अभी हिंदुस्तान में इतने सालों से आतंकवाद पनपता नहीं रहता। आप 9 साल कोई रिकॉर्ड को देख लीजिए, 9 साल से सरकार बदली हुई है, पीएम मोदी की सरकार है, कितने बम ब्लास्ट हुए, कितने बड़े हमले हुए।
जी।
ये कश्मीर की बात थोड़े बहुत उठा देंगे, लेकिन कश्मीर में भी ये जो पत्थरबाज गैंग है ये कहाँ एक्टिव है अभी भी? इन लोगों ने आतंकियों का सहारा इसलिए लिया क्योंकि आतंकी मुस्लिम संगठन से काम करते हैं और मुसलमानों की सहानुभूति उसके साथ कहीं ना कहीं है। जैसे पाकिस्तान में हमेशा एक परसेप्शन रहा, भारत के विरोध में रहो, भारत को के ऊपर हमला करते रहो, परोक्ष तौर पर शब्द युद्ध छेड़े रहो और वहां के लोगों को बेवकूफ बनाते रहो कि देखो भारत के खिलाफ हम एक्टिव हैं कश्मीर के को आज़ाद कराने के लिए, इसीलिए हमारी परेशानी बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़े, उसको भी किसी न किसी तरह से बैलेंस कर दो। यानी कि हिंदुस्तान में कांग्रेस ने यही किया, इन लोगों ने शांति दूतों को अपने साथ रखने के लिए और लोगों को इस बात के लिए बेवकूफ बनाने के लिए कि अगर ये घटनाएं घट रही है तो उससे परेशानियां जो बढ़ी है तो लोग दूसरे मुद्दे पर न देखें, उसी परेशानियों में उलझे रहें।
जी।
इन लोगों ने संरक्षण दिया और आज ये दिख रहा है, क्योंकि ये पूरी की पूरी क्रोनोलॉजी को देखिए। अभी ये जो दस दिनों का समय है, इस दस दिनों में पता चल जाएगा कि कांग्रेस कैसे इन्वॉल्व रही है, क्योंकि अचानक से फिलिस्तीन के समर्थन में आना, उस समर्थन के बावजूद जब कुछ नहीं दिख रहा था कि हमारे समर्थन से सरकार प्रभावित नहीं हो रही है, दबाव में नहीं आ रही है, तो अचानक से राहुल गांधी कहां चले गए? उज्बेकिस्तान, ये इस्लामिक देश के पास चले गए।
जी।
वहां किन लोगों के साथ मीटिंग हुई ये किसी को पता नहीं है। और उस मीटिंग के बाद राहुल गांधी वापस आते हैं और कतर से एक न्यूज आती है कि ये हमारे पूर्व नौसैनिक जो थे आठ आठ को मौत की सजा सुनाई गई। उसके बाद क्या होता है, यहां पर केरल में एक बड़ी रैली होती है और उस रैली में हमास का नेता जुड़ता है वर्चुअली। उसके बाद इस पर भी न कांग्रेस के तरफ से कोई प्रतिक्रिया, न उसका विरोध दर्ज किया जाता है। फिर क्या होता है, एक दिन बाद ब्लास्ट होता है।
ब्लास्ट होता है। जी।
ये सारे के सारे जो घटनाएं हुई है ये इशारा करती है कि कांग्रेस, वामपंथी पार्टियां या मुस्लिम संगठन, ये सब इकट्ठा होकर अराजकता पैदा करना चाहते हैं, ऐसा माहौल ताकि लोग फ्रस्ट्रेट हो जाएं और उनको लगने लगे कि ये सरकार है जो देश को संभालने में सक्षम नहीं है। अब इनके पास सामान्य तरीके से लोगों को अपने साथ जोड़ने की क्षमता नहीं है, तो अराजकता पैदा करना चाहते हैं, अस्त व्यस्त स्थिति हो, लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन क्रिएट हो और फिर बदनाम करें सरकार को और फिर लोगों को यह बताएं कि कांग्रेस के बिना यहां देश में सही तरीके से शासन नहीं चल सकती है। और इसलिए ये पूरा का पूरा गांधी परिवार, जो गांधी नेहरू परिवार है, प्रियंका वाड्रा हो या राहुल गांधी हो या सोनिया गांधी, एक ही लाइन पे चल रहे हैं। और इन लोगों का मकसद यही है, मुसलमानों के खुश करने के लिए देश को पूरी तरीके से नष्ट कर दो।
जी, जी।
और यही स्थिति रही तो कांग्रेस, जो लोग अभी देख रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं, कांग्रेस अब अगले कुछ सालों के अंदर खत्म हो जाएगी। ये लोग अपना बोरिया बिस्तर बांध के फिर इटली ही जाएगा।
यहाँ पर कोई जगह इन लोगों के लिए रहेगी नहीं।
मतलब तभी सभ्य समाज का ढिंडोरा पीट रहे हैं।
बिल्कुल, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए। तो इजराइल हमास जंग को लेकर केरल के मलप्पुरम में फिलिस्तीन के समर्थन में रैली हुई थी, जिसके बाद अब केरल के एर्नाकुलम में प्रार्थना के दौरान धमाका हुआ है। मतलब आतंकी हमास का भाषण, फिर लगातार तीन ब्लास्ट। वजह का खुलासा अब धीरे धीरे हो रहा है। सवाल कांग्रेस पार्टी पर ही खड़े हो रहे हैं, तो वहीं इसकी जिम्मेदारी लेने वाला शख्स भी सामने आ गया है और उम्मीद है इस साजिश का जल्द पर्दाफाश होगा। इस पे आप अपनी राय कमेंट कर लिखे। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।